नमस्कार Indore, मैं हूं सनिल और आप देख रहे हैं Indore Talk का स्पेशल सेगमेंट Info Unplugged. Indore में बढ़ते कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या कहीं ना कहीं चिंता का विषय बनी हुई है, जिसके कारण आम दिनों के मुकाबले हॉस्पिटलों से मेडिकल वेस्ट अधिक मात्रा में जनरेट हो रहा है, जिसमें कहीं ना कहीं कोरोना से संक्रमित वेस्ट भी शामिल है, जिसने जिला प्रशासन और निगम की चिंताओं को बढ़ा रखा है। ऐसे में Indore जो कि स्वच्छता की हैट्रिक लगा चुका है और पूरे देश में वेस्ट मैनेजमेंट को लेकर एक अव्वल स्थान रखता है, ऐसे में वो अपने इस मेडिकल वेस्ट को कैसे ट्रीट कर रहा है, बात करेंगे waste management consultant Shri Asad Warsi ji से। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका Indore Talk पे।
नमस्कार Indore Talk और नमस्कार सानिल भाई। आप लोग भी पब्लिक अवेयरनेस में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और ये आज का प्रोग्राम भी और आज की जो हमारा इंटरेक्शन है, मुझे लगता है इससे हमारे Indore शहर के भी और और दूसरे शहरों में जो लोग हैं, कैसे हमें इस पूरे जो Covid Waste है और इसको लेकर जो कुछ कंफ्यूजन और भ्रांतियां हैं उनको कैसे हम दूर कर सकते हैं और कैसे इसको सेफ तरीके से एनवायरमेंटली सेफ मैनर में हैंडल कर सकते हैं और मैनेज कर सकते हैं।
बिल्कुल सर, आज की हमारी जो अनप्लग्ड इंफॉर्मेशन है वो इसी के बारे में है कि Indore इस वक्त अपने इस मेडिकल वेस्ट को कैसे ट्रीट कर रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं अभी सभी हॉस्पिटलों पे लोड ज्यादा है और क्योंकि शहर पूरा शहर अभी लॉकडाउन में है, तो कहीं ना कहीं जो जनरल वेस्ट है वो शायद कम हो चुका होगा और मेडिकल वेस्ट की तादाद इस वक्त बढ़ चुकी होगी। तो एक बहुत बेसिक तरीके से संक्षिप्त में जानना चाहूंगा, एक ओवरऑल किस तरीके से अपने मेडिकल वेस्ट को ट्रीट कर रहा है इस वक्त Indore.
देखिए, इसमें सानिल भाई मैं दो तीन बातें बताना चाहूँगा आपको कि एक तो पूरा हमने Indore शहर के अंदर जो कोविड से रिलेटेड जितना भी वेस्ट निकल रहा है वो कहाँ कहाँ से निकल रहा है, पहले सबसे पहले उनका आइडेंटिफिकेशन किया। तो एक तो हमारे जो जितने हॉस्पिटल्स हैं वहाँ से जो कोविड हॉस्पिटल्स हैं वहाँ से वेस्ट निकल रहा है और जो दूसरे नॉन कोविड हॉस्पिटल्स हैं, क्योंकि आपको मालूम है हमारे शहर में तीन कैटेगरीज में हॉस्पिटल को डिफाइन किया गया है, रेड, ऑरेंज एंड ग्रीन।
जी
तो जो रेड हॉस्पिटल्स हैं वहां पर कोविड पेशेंट्स का ट्रीटमेंट होता है जो पॉजिटिव पेशेंट्स हैं। जो ऑरेंज कैटेगरी के हैं यहाँ पर जो सस्पेक्टेड हैं प्लस सस्पेक्टेड में कुछ पॉजिटिव आ जाते हैं उनका ट्रीटमेंट यहाँ पर किया जाता है। और जो ग्रीन हॉस्पिटल्स हैं इनके अंदर जितने भी जो दूसरी कोविड को छोड़ के जो बीमारियां हैं और उसके जो पेशेंट्स होते हैं उनका ट्रीटमेंट किया जाता है। तो एक तो ये तीनों तीनों ही जगह पर बायोमेडिकल वेस्ट जनरेट होता है।
जी बिल्कुल
कोविड हॉस्पिटल में कोविड का इन्फेक्शियस वेस्ट होता है। इसके अलावा आपको जैसा आपने सुना होगा, हम अखबारों में भी पढ़ते हैं कि शहर में बहुत सारे क्वारंटाइन सेंटर्स बनाए गए हैं।
बिल्कुल।
कई कई सारे होटल्स और मैरिज गार्डन्स हैं, इनके अंदर क्वारंटाइन सेंटर्स हैं। तो क्वारंटाइन सेंटर्स वो सेंटर्स हैं जहां पर सस्पेक्टेड जो भी पेशेंट्स रहते हैं या जो लोग रहते हैं उनको लाकर रखा जाता है और उसके बाद में उनका टेस्ट किया जाता है, चौदह दिन का क्वारंटाइन किया जाता है और अगर इस बीच कोई पॉजिटिव उसमें निकल आता है तो उसको फर्दर ट्रीटमेंट के लिए उसको हॉस्पिटल में भेज देते हैं, पॉजिटिव हॉस्पिटल में, रेड हॉस्पिटल में। और जो आ, उसमें से नेगेटिव निकल जाता है तो वो चौदह दिन का अपना क्वारंटाइन करके अपने घर वापस चला जाता है। तो दूसरी जो जगह है हॉस्पिटल्स के अलावा ये क्वारंटाइन सेंटर्स हैं जहां से Covid Waste निकलता है, क्योंकि वहां पर आ, कई सारे लोग रहते हैं, मगर अगर उसमें एक या दो भी हैं तो उस प्रोबेबिलिटी को देखते हुए वहां के भी सभी वेस्ट को कोविड बायोमेडिकल वेस्ट माना गया है।
okay.
तीसरा वेस्ट निकलता है कि जो पॉजिटिव पेशेंट्स हैं, तो आप पॉजिटिव पेशेंट तो एक होता है, मगर उसके कारण उसके घर में भी एक संभावना रहती है कि दूसरे लोग इन्फेक्ट ना हो गए हों, प्लस घर का जो पूरा इंटरनल एटमॉस्फेयर है वो कहीं कोविड के कारण अफेक्ट ना हो गया हो या कोविड का वहां पर कोई भी पॉसिबिलिटी हो उसके वायरस के रहने की। तो उन घरों से भी जो भी वेस्ट निकलता है, चाहे वो म्युनिसिपल वेस्ट हो, उसको भी Covid Waste ही माना गया है और उसको बायोमेडिकल वेस्ट की तरह ही मैनेज किया जाता है।
बिल्कुल।
सो, इस चीज को लेकर सबसे पहले हमने ये इन तीनों चीजों का आइडेंटिफाई किया कि पूरे शहर में कितने हमारे हॉस्पिटल्स हैं, कितने क्वारंटाइन सेंटर हैं और कितने पॉजिटिव। अब जैसे आप देख रहे हैं कि रोज कुछ पॉजिटिव पेशेंट्स निकलते हैं, तो हमारी जो वेस्ट कलेक्शन की लिस्ट है उसके अंदर वो एड ऑन कर लिए जाते हैं प्रतिदिन।
ओके।
और इसके लिए जो शहर के अंदर अपनी कॉमन बायोमेडिकल वेस्ट फैसिलिटी है, हॉस्विन इंसिनरेटर प्राइवेट लिमिटेड जो कंपनी है, उसके साथ में नगर निगम Indore का अनुबंध है और सभी हॉस्पिटलों का अनुबंध है। तो यहाँ पर उनकी डेडिकेटेड व्हीकल्स हैं जो सिर्फ और सिर्फ बायोमेडिकल वेस्ट को कलेक्ट करती हैं सभी हॉस्पिटल से, क्वारंटाइन सेंटर से और पॉजिटिव पेशेंट्स के घरों से। तो ये गाड़ियां रहती हैं जो जिसके अंदर हाईली ट्रेंड जो वर्कर्स हैं उनको भी पूरा, जिस तरीके से आपने देखा होगा कि हॉस्पिटल्स के अंदर जो पूरा किट पहनते हैं, बॉडी किट डॉक्टर पहनते हैं सेफ्टी का, मा, मास्क और ग्लोव्स और कैप के अलावा पूरा फुल बॉडी किट पहनते हैं, उसी तरीके से ये लोग भी पूरे अपना फुल बॉडी किट पहन के जो इनकी व्हीकल रहती है जब निकलती है उससे पहले उस व्हीकल को डिसइंफेक्ट किया जाता है, फिर वो व्हीकल जाकर इन अस्पतालों से, क्वारंटाइन सेंटर से और जो आपके घर हैं वहां से कचरा प्रतिदिन लेकर आते हैं।
हम्म हम्म हम्म
और वहां पर जो इनकी हॉस्पिटल इंसिनरेटर के प्लांट में जो स्पेशली डिजाइन इंसिनरेटर या जो उसको अगर अपन देशी भाषा में बोले तो भस्मक संयंत्र होता है, वहां पर इस पूरे कचरे को ले जाकर जला दिया जाता है। और वो जो मशीन है उसकी एफिशिएंसी इतनी अच्छी है कि जब हम उस, उसके अंदर अगर सौ किलो कचरा डालते हैं तो उसमें से मुश्किल से दो से ढाई किलो राख बचती है। और ये जो कचरा है ये करीब आठ सौ से हज़ार डिग्री टेम्परेचर के बीच में जलाया जाता है। तो इस कारण किसी भी तरीके का बैक्टीरिया या वायरसेस या किसी भी तरीके की कोई भी इन्फेक्शन कॉजिंग डिसीजेज हो, वो सभी तरीके की चीजें उसमें नष्ट हो जाती हैं। तो मैं ये कहूंगा कि ये जो हॉस्पिटल इंसिनरेटर की जो टीम है और जो ये लोग हैं, ये भी कोरोना के बहुत बड़े हिडन और अच्छे वॉरियर्स हैं, जो कहीं फ्रंट लाइन पे नजर नहीं आते, मगर ये हमारे शहर को इस इन्फेक्शन से बचाने के लिए अपनी जान जोखिम में को डालकर बहुत अच्छा और बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। और आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि जब ये सबसे पहले हमारे यहाँ पर सत्रह अठारह तारीख को पेशेंट्स आना शुरू हो गए थे और ये वेस्ट Covid Waste को कलेक्ट करना शुरू कर दिया था, तो प्रतिदिन उस समय Covid Waste जब पहले दिन लिया था तो बाईस केजी Covid Waste आया था। आज के दिन अगर हम आज के दिन की बात करें तो तीन हजार दो सौ kilo three point two ton Covid waste आ रहा है।
ये डेली का आंकड़ा है।
ये डेली का आंकड़ा है। अभी पिछले पंद्रह दिन से अगर देखें तो रोज तीन हजार किलो से ज्यादा Covid Waste आ रहा है। और इस Covid Waste के अंदर जो पेशेंट को दवाएं दी जाती है उसका बचा हुआ वेस्ट है, जो पेशेंट खाना खाता है वो भी बायोमेडिकल वेस्ट होता है, क्योंकि सिर्फ पेशेंट जो पॉजिटिव पेशेंट है, पॉजिटिव पेशेंट अगर उस कच, उस खाने को हाथ लगाएगा तो उसके अंदर भी इन्फेक्शन होने के चांसेस हैं, तो उसको भी वेस्ट की तरह माना जाता है। उसके बाद में जितना चाहे डॉक्टर्स हो, चाहे पैरामेडिकल स्टाफ हो, चाहे नगर निगम के जो सैनिटाइजेशन का काम करते हैं वो स्टाफ हो, वो भी सब लोग अपने किट पहनते हैं, मास्क पहनते हैं, ग्लोव्स पहनते हैं। तो ये भी वेस्ट जितना है ये बायोमेडिकल वेस्ट होता है और ये इसको पूरे वेस्ट को ले जाकर ऑटोक्लेव किया जाता है कुछ वेस्ट को, और बाकी को पूरे को इंसिनरेट कर दिया जाता है ऑटोक्लेव करके। तो इस तरीके से ये पूरी प्रक्रिया के तहत हंड्रेड परसेंट बायोमेडिकल वेस्ट को प्रतिदिन कलेक्ट करके सेम डे इसको नष्ट कर दिया जाता है, ताकि इसका किसी पर ना ही पर्यावरण पे ना ही किसी तरीके का लोगों के ऊपर कोई बैड इम्पैक्ट हो। और Indore को कोरोना की जंग जीतने में ये एक बहुत बड़ा कार्य हो रहा है, ये मैं एक जनता को बताना चाहता हूं, जो यहाँ पर नगर निगम और प्रशा, जिला प्रशासन और हॉस्पिटल कंपनी मिलकर काम कर रही है। इसी तरह प्रतिदिन जो दूसरे ग्रीन कैटेगरी के हॉस्पिटल हैं उनसे भी करीब प्रतिदिन ये मानिए तीन से साढ़े तीन टन कचरा वहां से भी आता है, उस कचरे को भी लाकर नष्ट कर दिया जाता है। इसके अलावा क्योंकि ये फैसिलिटी Indore में है तो Indore के आसपास के जितने शहर और टाउन हैं, चाहे वो खंडवा हो, खरगोन हो, बुरहानपुर हो, धार हो, उज्जैन, देवास, शाजापुर, इनका भी कोविड का पूरा वेस्ट गाड़ियां भेजकर डेडिकेटेड टीम्स जाकर यहाँ ला रही हैं और उसको Indore में नष्ट किया जा रहा है।
उनका भी।
तो प्रतिदिन करीब पांच टन कोविड का वेस्ट आ रहा है और जिसको हम यहाँ पर नष्ट कर रहे हैं, और तीन साढ़े तीन टन जो है वो दूसरा हॉस्पिटल का इन्फेक्शियस वेस्ट होता है। तो ये एक Indore पूरी प्रशासन, नगर निगम की टीम और हॉस्पिटल मिलकर बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं ताकि हमारे शहर में कोविड के खिलाफ जंग में हम अच्छी तरीके से जीत कर बाहर आ जाएं।
Uh, सर, आपने जो ये वेस्ट का पूरा प्रोसेस बताया है जिसमें uh, कहीं ना कहीं मेडिकल वेस्ट के साथ साथ जिसको Covid Waste भी इंक्लूड करते हुए बताया, ये सब फर्दर भी सेग्रीगेट किया जाता है? क्योंकि कहीं ना कहीं जैसे अभी आपने जिक्र करा कि अगर पॉजिटिव पेशेंट है वो अगर खाना भी खा रहा है तो जो उसका बचा हुआ खाना जो जनरली हम अगर आम भाषा में बात करें तो गीले कचरे में आ गया है, लेकिन अभी आप उसको as a bio medical waste treat करके और उसको पूरा डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, तो ये क्या फर्दर लेवल पे भी सेग्रीगेट किया जाता है फिर डिस्ट्रॉय होता है, या एक जनरल कॉमन प्रोसेस है जिसके अंतर्गत इसको पूरा ओवरऑल बायोमेडिकल वेस्ट ट्रीट करके डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है?
देखिए, इस वेस्ट को लेकर केंद्र प्रदूषण नियंत्रण board, central pollution control board ने और भारत शासन के हाउसिंग और अर्बन डिपार्टमेंट द्वारा गाइडलाइंस जारी की गई हैं, साथ ही डब्ल्यू एच ओ द्वारा इसके लिए गाइडलाइन जारी की गई हैं। तो ये पूरी जो भारत शासन की गाइडलाइंस हैं, सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की गाइडलाइन है, इनको ध्यान में रखते हुए इसको दो कैटेगरी में किया जाता है। एक येलो बैग में कलेक्ट किया जाता है और एक रेड बैग में कलेक्ट किया जाता है। तो येलो बैग के अंदर जितना भी जो इंसिनरेबल वेस्ट होता है, जो भस्मक संयंत्र में ले जाकर जिसे जलाने का वेस्ट होता है, वो पूरा येलो बैग्स में रहता है। और इसको लेकर ये आया है कोविड, पर्टिकुलरली कोविड हॉस्पिटल और Covid Waste को डबल थैली में डबल लाइनर के साथ में पैक करके और सील करना है, ताकि किसी भी तरीके से वो खुला नहीं रहे और कोई ह्यूमन कॉन्टेक्ट ना आए। और इसका जो पूरा मैकेनिज्म है कि यहाँ जो हमारे यहाँ पर Indore में हॉस्पिटल का जो प्लांट है वो पूरे विश्व स्तरीय प्लांट है, state of the art plant है, जो पूरा स्काडा से चलता है। और जैसे ही गाड़ी पे कचरा आता है, बिना जमीन पे टच किए उसके कन्वेयर पे फीड कर दिया जाता है और वो पूरा ऑटोमेटेड कंप्यूटर के माध्यम से उस मशीन के अंदर जाकर वो भस्म और नष्ट हो जाता है।
okay.
उसी तरीके से जो प्लास्टिक का वेस्ट होता है, जितनी भी जो इंजेक्शन है, सिरिंजेस हैं और जो प्लास्टिक वेस्ट होता है, क्योंकि प्लास्टिक को जलाया जाना प्रदूषण, उसका प्रदूषण होता है और वो पर्यावरण के लिए अच्छा नहीं होता है। तो जो प्लास्टिक वाला वेस्ट है उसको रेड बैग में इकट्ठा करके लिया जाता है और उसको ऑटोक्लेव किया जाता है और ऑटोक्लेव करने के बाद में उसको श्रेड कर दिया जाता है।
हम्म
तो उसकी निपटान की प्रक्रिया ये है। तो इस तरीके से इसका ये दो कैटेगरी में सेग्रीगेशन होता है, रेड और येलो। रेड के अंदर प्लास्टिक वेस्ट को इकट्ठा किया जाता है और येलो के अंदर सभी इंसिनरेबल वेस्ट को इकट्ठा किया जाता है। और प्रतिदिन ये इसको करके वैज्ञानिक तरीके से, वैज्ञानिक पद्धति से इसका निपटान कर दिया जाता है।
इसमें वो वेस्ट भी शामिल होता है लाइक जो P P E kit doctors, nurses या पैरामेडिकल स्टाफ यूज करते हैं, या जो साथ में सपोर्टिंग स्टाफ है, ग्लव्स हो गए, मास्क हो गए, ये सब भी उसी बायोमेडिकल वेस्ट का ही हिस्सा रहता है?
जी जी जी, जितने भी बॉडी किट्स हैं, जितने भी हमारे ग्लोव्स हैं, मास्क हैं, हेड कैप्स हैं, जो भी चाहे वो डॉक्टर्स हो चाहे पैरामेडिकल स्टाफ हो, ये जितना भी यूज करते हैं ये पूरा का पूरा वेस्ट बायोमेडिकल वेस्ट होता है। और इसीलिए इस वेस्ट को बायोमेडिकल वेस्ट के साथ में इकट्ठा करके येलो बैग में कलेक्ट करके और भस्मक संयंत्र प्लांट में जला दिया जाता है। जो दूसरा इंपॉर्टेंट एरिया होता है वो होता है कंटेनमेंट एरियाज। तो कंटेनमेंट एरिया वो एरिया है कि जहां पर पॉजिटिव पेशेंट्स पाए जाते हैं उसे एपिसेंटर बोलते हैं, और एपिसेंटर के आसपास का जो एरिया होता है कि जहां पर संभावना होती है उस पॉजिटिव पेशेंट के कारण आ, आ, ये कोरोना वायरस फैलने की, तो और जहां पर आ, कुछ ज्यादा नंबर ऑफ पेशेंट्स पा, पाए जाते हैं तो वो उसके एपिसेंटर मान के उसके आसपास के दो सौ, चार सौ, पाँच सौ घरों को हम कंटेनमेंट एरिया कर देते हैं।
हम्म।
तो आज हमारे यहाँ पर Indore शहर के अंदर करीब करीब हमने एक सौ सत्तर कंटेनमेंट एरिया बनाए हैं और उसमें एक लाख के आसपास घर हैं जिनको हमने कंटेनमेंट एरिया के घर माना गया है। तो वहां से अभी हम लोगों ने पूरा वेस्ट कलेक्ट करने का भी एक अलग प्लान बनाया है, क्योंकि संभावना रहती है कि वहां पर भी कोई पॉजिटिव पेशेंट ना हो, इसलिए पूरे नगर निगम ने पिचासी वार्ड में एक सौ दस अपने वाहन आइडेंटिफाई किए हैं और उन वाहन के माध्यम से हम कंटेनमेंट एरिया में पूरा जितना भी वहां का वेस्ट होता है उसको इकट्ठा करते हैं और इकट्ठा करने के बाद में इसको सिक्योर्ड लैंडफिल में, इंजीनियर्ड लैंडफिल में हम ले जाकर उसको डंप कर देते हैं, क्योंकि उसके अंदर, और इंजीनियर्ड लैंडफिल में इसलिए डंप करते हैं कि जितना भी वेस्ट कलेक्ट होता है उस कचरे को वहां ले जाते हैं, ले जाने के बाद में उसके ऊपर डेली सॉइल कवर डाल दिया जाता है और इस तरीके से उसको पैक कर दिया जाता है कि उसके बाद में वहां पर किसी तरीके का कोई प्रदूषण या कोई वायरस का कंटेनमेंट आगे ना बढ़ पाए।
ओके।
तो ये एक प्रक्रिया है जो नगर निगम द्वारा की जा रही है। और इस प्रक्रिया में जो सबसे महत्वपूर्ण है कि ये जितने भी वाहन हैं, आज आपको मालूम है Indore हमारे यहाँ पर वेस्ट मैनेजमेंट की पूरी प्रक्रिया हमेशा से पिछले दो तीन सालों से बहुत अच्छी रही और हम नंबर वन शहर रहे हैं वेस्ट मैनेजमेंट में। तो यहाँ पर अपने यहाँ तीन बिन का कलेक्शन सिस्टम है कि हम लोग एक में गीला कचरा लेते हैं, एक में सूखा कचरा लेते हैं और एक थर्ड बिन है जिसके अंदर हम पहले से ही जो सैनिटरी नैपकिन्स, डायपर्स और डिस्कार्डेड मेडिसिन निकलती थी घरों में, उनको लेते हैं।
हम्म।
आपको ध्यान हो तो जैसे जैसे ही ये कोरोना वायरस का अपने यहाँ पर जब शुरुआत हुई थी तो नगर निगम ने सभी अखबारों में विज्ञप्ति जारी कर दी थी कि कोरोना में जो बचाव के लिए जितने भी हम फेस मास्क यूज कर रहे हैं, जितने ग्लोव्स यूज कर रहे हैं, हैंड ग्लोव्स वगैरह यूज कर रहे हैं या हैंड कैप्स यूज कर रहे हैं डिस्पोजेबल, तो इनको भी उस थर्ड बिन में डालें।
हम्म।
और आज पूरे शहर में मुझे ये बताते हुए बड़ी खुशी है कि हमारे यहाँ के नागरिकों ने इस अपील को जो हमारे कमिश्नर साहब ने जारी की थी, उस अपील को मानते हुए जितने भी लोग हैं अपने यहाँ पर, जितने भी फेस मास्क हो गए, ग्लोव्स हो गए, कैप्स हो गए या जो भी दवाएं हैं और सैनिटरी नैपकिन, डायपर्स जो हम थर्ड बिन में रखते थे उसी में वो डाल रहे हैं और वो हमारी गाड़ियों के माध्यम से सभी क्षेत्र, पूरे शहर के हर घर से हमको ये प्राप्त हो रहे हैं। तो आज आप देखेंगे कई शहरों में ये समस्या है कि ये जो जितने भी ये लोग मास्क यूज करते हैं, ग्लोव्स यूज करते हैं, वो कहीं पर भी डाल देते हैं, बट Indore शहर में आपको ये कहीं देखने को नहीं मिलते।
हम्म। हम्म।
तो उसका कारण यही है कि ये थर्ड बिन में लोग डाल रहे हैं। इसी प्रकार से अभी एक व्यवस्था और शुरू की गई है, क्योंकि आपको मालूम है इस पूरी व्यवस्था में पुलिस का बहुत महत्वपूर्ण रोल है और पुलिस के जो लोग हैं वो लोग भी सब अपना ग्लोव्स और मास्क वगैरह का उपयोग कर रहे हैं। तो जितने हैंड ग्लोव्स उनके रहते हैं, मास्क रहते हैं, हेड कैप्स जो डिस्पोजेबल रहती है, तो सभी थानों के अंदर एक बिन्स रखवा दिया गया है और वहां पर बोल दिया गया है कि आप ये पूरे अपने इसके अंदर इकट्ठा करें और फिर नगर निगम की गाड़ी के माध्यम से हम उन पूरे स्थानों से भी वो जितने भी प्रतिदिन निकलते हैं उनको कलेक्ट कर रहे हैं और उनका भी सेफ डिस्पोजल किया जा रहा है। तो ये जितने भी ग्लोव्स, मास्क और थर्ड बिन का कचरा है, इसको भी हम इंसिनरेटर प्लांट पे ले जाकर नष्ट कर देते हैं। ये हमारे यहाँ पर पिछले दो साल से चल रहा था। तो आज ये जो थर्ड बिन का कचरा है, क्योंकि ये इन्फेक्शियस वेस्ट होता है, इसलिए शुरू से ही पिछले दो सालों से, तो आज जितने भी हमारे यहाँ जो मास्क और ग्लोव्स भी इकट्ठे होते हैं, चाहे वो घरों से हो चाहे थाने से हो, वो सब वहां पर पहुंच जाते हैं और उनका वहीं पर निपटान होता है।
वो भी आ, सर ऐसे में ये वेस्ट तो वो हो गया जो कहीं ना कहीं इन्फेक्टेड एरिया से आ रहा है, हॉस्पिटल से आ रहा है, इसका पूरा आपने प्रोसेस और ट्रीटमेंट बताया। अब थोड़ा सा मैं थोड़ा सा और जनरलाइज्ड एक क्वेश्चन पुट अप करता हूँ, जो इसके अलावा नॉन कोविड एरियाज हैं या नॉन कंटेनमेंट एरियाज है या जो एरिया आज भी थोड़े से रिस्क जोन से बाहर है, वहां भी कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं वेस्ट कलेक्शन व्हीकल डेली जा रहा है, लोग अपने घर का कचरा उस गाड़ी में डाल रहे हैं। ऐसे में उनके घर तक जो गाड़ी आ रही है वो कितनी सेफ है या उसका क्या और उसके सैनिटाइजेशन का क्या प्रोसेस हो रहा है, थोड़ा सा अगर उस बारे में बता सकें तो कहीं ना कहीं लोगों के मन में आज भी रहता है, कोई खास करके उन एरियाज के लोगों के मन में जो कहीं ना कहीं कंटेनमेंट एरिया से लगे हुए हैं कि क्या वो कहीं ऐसी कॉमन व्हीकल तो नहीं है वहां से होते हुए हमारे घर तक आ रही है, या एटलीस्ट हमारे घर पे जो व्हीकल आ रही है कचरा के लिए वो कितनी सेफ है।
देखिए, मैंने आपको बताया कि हमारे Indore शहर के अंदर साढ़े पांच लाख घर हैं जहां से प्रतिदिन नगर निगम कचरा इकट्ठा करता है और इन साढ़े पांच लाख घरों से इकट्ठा करने के लिए नगर निगम करीब छह सौ वाहन का उपयोग करता है।
जी बिल्कुल।
आज मैंने आपको बताया कि पूरे वेस्ट को हमने तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है। एक तो जो Covid Waste और बायोमेडिकल वेस्ट है, दूसरा कंटेनमेंट एरिया का वेस्ट, और तीसरा जैसा आपने बताया कि जो नॉन कंटेनमेंट एरिया है, जो जहां पर जनरल घरों का कचरा निकलता है, गीला सूखा कचरा निकलता है, थर्ड बिन का कचरा निकलता है।
हम्म। हम्म।
तो हमारी छह सौ में से एक सौ दस गाड़ियां जो हैं वो कंटेनमेंट एरिया से कचरा उठा रही हैं और बाकी उन घरों से कचरा उठा रहे हैं। मगर कोविड को ध्यान में रखते हुए वर्कशॉप पे और सभी ट्रांसफर स्टेशनों पे व्यवस्था कर दी गई है कि जितनी भी गाड़ियां हैं, एक तो जो कंटेनमेंट एरिया की गाड़ियां हैं वो डेडिकेटेड गाड़ियां हैं, वो नॉन कंटेनमेंट एरियाज में जो अच्छा एरिया है जहां पर कोई पेशेंट नहीं है और जहां कोई कंटेनमेंट नहीं है वहां पर उन गाड़ियों का उपयोग नहीं होता है। मगर सेफ्टी के लिए नगर निगम Indore ने यह कर दिया है कि शहर में जितनी पूरी छह सौ गाड़ियां हैं, प्रतिदिन हर ट्रिप के बाद में उसका पूरा गाड़ी का अंदर से बाहर से डिसइंफेक्ट किया जाता है और उसको सैनिटाइज किया जाता है ताकि किसी भी तरीके से उसका अंदर कोई कंटेंशन ना रहे और उसको अगर लोग कचरा डालें तो वो सेफ रहें।
तो एक सेफ्टी के तहत जो नॉन कंटेनमेंट एरिया में भी जितनी गाड़ी जा रही है, हर ट्रिप के बाद में उसको डिसइंफेक्ट किया जाता है और सुबह और शाम उनकी पूरी धुलाई की जाती है डिसइंफेक्टेंट के माध्यम से, और यह असर्टन किया जाता है हम लोगों के पास में कि इसके अंदर किसी तरीके का कोई ये इस तरीके की गाड़ी रहे कि कोई अगर इससे टच भी हो जाए तो कोई किसी को कोई समस्या ना हो और किसी तरीके की प्रॉब्लम ना हो, ये ध्यान रखा जाता है।
मटीरियलिस्टिक इफेक्ट कितना है इस वायरस का? क्योंकि आज जैसे घर में लोग फॉर एग्जाम्पल अगर बाहर से कुछ राशन का सामान मंगा रहे हैं या किसी प्रकार से भी आ रहे हैं, तो जनरली अभी पैकेट फूड लोगों को ज्यादा अवेलेबिलिटी में मिल पा रहा है, या रॉ लाइक जैसे अगर हम रॉ वेजिटेबल्स की अगर बात करें तो सूखा वेजिटेबल लाइक जैसे हो गया अपना आलू प्याज हो गया, या लोग घर में आटा बुलवा रहे हैं, दालें बुलवा रहे हैं जो कि पैक्ड फॉर्म में आ रही हैं। ऐसे में कितना इफेक्ट इस वायरस का इन चीजों पे है, और घर पे जब लोग लेकर आ रहे हैं तो क्या प्रकार का, किस प्रकार के प्रिकॉशंस उनको रखने चाहिए और किस तरीके से इस वेस्ट को भी आ, अलग रखें या, या जब कचरा गाड़ी में डालें तो कुछ विशेष ध्यान रखें, एक थोड़ा सा उस बारे में जानेंगे। ये एक बहुत कॉमन क्वेश्चन है जो लोग अक्सर हमसे पूछते हैं।
देखिए, मैं बहुत आपने बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत अच्छा प्रश्न किया और ये बिल्कुल एक आम आदमी के मन की जिज्ञासा है कि अगर हमारे यहाँ पर कोई भी सामान आ रहा है, वो पैक फॉर्म में आ रहा है, तो हम उसको कैसे डील करें।
हम्म जी
मेरा सभी से ये एक निवेदन है कि बहुत ही सिंपल साइंटिफिक प्रोसेस है। ये वायरस जो है, इस कोई बहुत ज्यादा इसका इम्पैक्ट टच से ये फैलता जरूर है, मगर अगर हम इसमें केयर रख लें तो इस पर बहुत आसानी से हम कंट्रोल पा सकते हैं। और केयर रखने का तरीका यही होता है कि हमारे घर में अगर कोई भी सामान आ रहा है तो सबसे पहले आपको मालूम है अब सब लोग अपने डिसइंफेक्टेंट्स रख रहे हैं, तो अगर कोई छोटी पैकिंग है तो उसको डिसइंफेक्टेंट के माध्यम से सबसे पहले डिसइंफेक्ट कर दें, जो पैकिंग वाली चीजें होती हैं, और उसके बाद में उसको खोलें और खोल के और उसके बाद में आप अपने जो भी डिब्बा है या जिसमें भी इसको स्टोर करना चाहते हैं उसको स्टोर कर लें, जो घर के अंदर सामान है। तो कोई चाहे वो आटा हो, दाल हो, आटा दाल अगर पैक है तो आटा दाल में कभी कोई इन्फेक्शन नहीं होगा। पैकेजिंग पे तो पैकेजिंग को आप डिसइंफेक्ट कर दें डिसइंफेक्टर के माध्यम से। अगर डिसइंफेक्ट नहीं है तो आप साबुन का पानी लें और साबुन के पानी से उसको पूरे पैक को अच्छे तरीके से गीला कपड़ा लेके साबुन के पानी से साफ कर दें। साबुन के पानी से साफ करने पे अगर मालिक ना करे, कभी कोई वायरस है भी तो वो खत्म हो जाएगा, नष्ट हो जाएगा। तो वो ना आपके हाथ में लगेगा और ना ही अगर कोई पैकिंग है तो उसके ऊपर अगर साबुन के पानी से आप धो देंगे तो वो हंड्रेड परसेंट नष्ट हो जाएगा। उसके बाद में उस पैकिंग को खोल के आप अपने अपने किसी भी स्टोरेज के बिन के अंदर या आप अपने बर्तन के अंदर उसको रख लें, बर्नी के अंदर रख लें, उसके बाद में उसका उपयोग सेफ है। सब्जियों के मामले में यह कहना चाहूंगा कि जो भी सब्जियां आती है उसको गर्म पानी में आप सबसे पहले धो लें। गर्म पानी में अगर सब्जियों को धो लेते हैं बहुत ज्यादा गर्म नहीं, ल्यूकवार्म चाहिए। कई लोग क्या कर रहे हैं, साबुन से धो रहे हैं सब्जियों को, वो गलत है, अननेसेसरी।
वो गलत है।
हम जो हाँ वो डिटर्जेंट्स को सब्जियों के अंदर आ जाएं, अगर वो डिटर्जेंट रह जाएगा तो वो कहीं ना कहीं हमारी फूड सप्लाई चेन में जाएगा, जो कहीं ना चाहे वो हम कोविड से बचा देगा हमको, मगर दूसरी हमारे अंदर कुछ ना कुछ कॉम्प्लेक्सिटीज पैदा कर सकता है।
पर
तो इसलिए गर्म पानी को आप रखें, ल्यूकवार्म वाटर जो गुनगुना पानी रहता है उसके अंदर आप सब्जी को धो लें अच्छे से और उसके बाद सब्जी को पकाएं। हमारे यहाँ अच्छी बात यह है कि अभी जो है हम कुक करके, जो हमारे यहाँ इंडियन कुकिंग है, हाई टेम्परेचर कुकिंग होती है, कुक करके ही खाएं, हम रॉ फॉर्म में सब्जियों का उपयोग ना करें।
हम्म,
जैसा कि बहुत सारी बार हाइजीन की वजह से और हेल्थ कॉन्शियस लोग जो है वो रॉ फॉर्म में सलाद बनाकर खाते हैं।
हाँ,
तो इस समय मैं लोगों से अपील करूंगा कि रॉ फॉर्म में सब्जियों को सलाद बनाकर ना खाएं, पकाकर ही सब्जियों को खाएं, तो वो ज्यादा सेफ है। क्योंकि हाई टेम्परेचर जब कुकिंग हो जाती है, मालिक ना करे अगर कोई उसके अंदर कभी कोविड का वायरस भी आ गया तो वो नष्ट हो जाएगा। चालीस डिग्री बत्तीस डिग्री के ऊपर कोविड का वायरस जिंदा नहीं रह सकता। तो इसलिए अगर आप पूरा प्रॉपर सब्जियों का और ये जितना भी सामान, उसके बाद में जो जितना भी हमने जब रैपर और पैकेजिंग जो निकाला है, क्योंकि उसको डिसइंफेक्ट कर दिया है, साबुन के पानी से धो दिया है, तो उसको हम सूखे कचरे के अंदर डाल दें और हमारी जब कचरा गाड़ी आती है तो सूखे कचरे के साथ उसको दे दें। किसी तरीके की कोई उससे डरने की संभावना नहीं है। और मैं आपको हंड्रेड परसेंट अगर ये प्रक्रिया को हम अपनाएंगे तो हम बहुत सुरक्षित रहेंगे, चाहे हमारी पैकेजिंग मटेरियल हो, चाहे हमारी सब्जियां हो, चाहे हमारी खाने की चीजें हो।
मेरे ख्याल से सर के एक्सप्लेनेशन से बहुत से लोगों के जो डाउट्स हैं वो कहीं ना कहीं क्लियर हो गए होंगे, क्योंकि सर जैसे हम नहीं बोलते हमारे यहाँ की जो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी है उसमें बहुत प्रकार के मैसेजेस चलते हैं और उसमें बहुत अलग अलग इन्फॉर्मेशन होती है। कई बार तो इन्फॉर्मेशन हमारे पास भी आई है कि ऐसा ट्रीटमेंट वैसा, तो कोई जैसा आपने जिक्र करा कि डिटर्जेंट मिला के, सोडा मिला के, तो इनफैक्ट मेरे ख्याल से लोग उसको ज्यादा और अफेक्ट कर देते हैं चीजों को, शायद उसको सिंप्लीफाइड रखें तो शायद मेरे ख्याल से बेटर सोल्यूशन मिलेगा। सर कहीं ना कहीं अभी अगर देखा जाए तो इस कोविड नाइनटीन वायरस के खिलाफ लड़ाई के लिए जितने भी नॉर्म्स या स्टैंडर्ड नॉर्म्स हैं वो भारत सरकार द्वारा बताए जा रहे हैं और कहीं ना कहीं डब्ल्यू एच ओ का भी इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। जितनी भी स्टैंडर्ड गाइडलाइंस आ रही हैं सारी वहीं से डायरेक्ट हो रही हैं। ऐसे में इस वेस्ट मैनेजमेंट को लेकर भी कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस हैं जो डब्ल्यू एच ओ की तरफ से निर्धारित हैं या भारत सरकार की तरफ से निर्धारित है। मैं ज्यादा उसमें डिटेल में तो बात नहीं करना चाहूंगा, फिर भी संक्षिप्त में, ताकि आम जन को थोड़ा सा ये मालूम पड़ सके कि एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट क्या है इस वेस्ट को हैंडल करने का या क्या बेसिक गाइडलाइंस है, ताकि कभी मान लीजिए कि कोई ऐसा व्यक्ति अगर इस वीडियो को देख रहा हो जो कहीं ना कहीं हो सकता है उसकी ड्यूटी शायद उन हॉस्पिटल्स में हो, या कहीं ना कहीं वो निगम का हिस्सा हो, या हो सकता है पुलिसिंग सिस्टम का हिस्सा हो, या वॉलंटरी तौर पे अपनी सेवा इस वक्त इस क्राइसिस में दे रहा हो, तो एटलीस्ट वो जान सके कि अगर ये वेस्ट का कांटेक्ट में अगर वो आता है किसी भी प्रकार से, तो क्या वो स्टैंडर्ड गाइडलाइंस हो सकती है जिसको शायद उसके लिए भी कहीं ना कहीं मददगार साबित हो।
देखिए, ये पूरे वेस्ट मैनेजमेंट को लेकर और सिटी सैनिटेशन को लेकर डब्ल्यू एच ओ ने बहुत सारी गाइडलाइंस इशू की हैं और ये मैं बहुत गर्व के साथ कह सकता हूँ कि इंदौर नगर निगम और हमारे प्रशासन, इंदौर नगर प्रशासन की टीम और जो हमारे पूरे इस, चाहे वो पुलिस हो चाहे प्रशासन को जो तीन चार लोग जो इम्पोर्टेंट लीड कर रहे हैं, हमारे आदरणीय डिविजनल कमिश्नर आकाश त्रिपाठी साहब, हमारे कलेक्टर साहब मनीष सिंह जी, हमारे नगर निगम कमिश्नर आशीष सिंह जी और हमारे डी I जी महोदय और आई जी महोदय, ये पांच लोग हैं जो इस पूरे इंदौर की सैनिटेशन को और इंदौर के कोविड के मैनेजमेंट में पूरे तन मन धन से और नगर निगम की, प्रशासन की और पुलिस की, मैं समझता हूँ करीब करीब बीस से पच्चीस हजार लोगों की टीम है जो दिन रात इस सेवा में लगी है। और ये एक बहुत बड़े वॉरियर्स हैं, एक बहुत बड़ा एक युद्ध टाइप की स्थिति है आज, जिसमें वार लाइक सिचुएशन में ये लोग काम कर रहे हैं। अट्ठारह घंटे, बीस घंटे, सोलह घंटे से कम कोई काम नहीं कर रहा है। तो एक तो मेरा सभी शहर के वासियों से अपील है कि जो ये लॉकडाउन के तहत जितने भी प्रशासन ने जो बोला गया है आपसे घर में रहने के लिए, वो घर में रहें। खास तौर पे अभी जैसे मुस्लिम समाज का रमजान का महीना है, तो उनसे भी मेरा यही निवेदन है कि वो भी अपने घरों में रहकर रोजे रखें, नमाज करें और दुआ करें कि ये कोविड नाम की जो बीमारी है इससे हम जल्दी से जल्दी जीतें और हमारे शहर से और हमारे देश से, दुनिया से बाहर हो जाए। अब मैं जो आपने पूछा था डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइन, तो डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइन टोटल सैनिटेशन की जो गाइडलाइन आई है उसको फॉलो करते हैं। आपने देखा होगा नगर निगम ने करीब डेढ़ सौ से दो सौ वाहन लगा रखे हैं जो शहर की सड़कों को, गलियों को, खास तौर पे कंटेनमेंट एरियाज को, हॉस्पिटल्स को, क्वारंटाइन सेंटर्स को प्रतिदिन बाहर और अंदर से सब जगह से सैनिटाइज करते हैं। दूसरा, सॉलिड वेस्ट के बारे में मैंने आपको बता दिया कि किस तरीके से हमने इसको तीन कैटेगरी में डिवाइड करके हम सॉलिड वेस्ट को इकट्ठा कर रहे हैं और इस तरीके से उसको मैनेज किया जा रहा है कि कहीं पर भी किसी को भी जो फील्ड पे काम कर रहे हैं, हमारे चाहे नगर निगम के कर्मचारी हैं, हमारे पुलिस प्रशासन के जितने भी लोग हैं, प्लस एडमिनिस्ट्रेशन के जितने भी लोग हैं, और जो वो मास्क और ग्लोव्स और जो भी चीजें यूज कर रहे हैं, वो उनका शत प्रतिशत वैज्ञानिक तरीके से निपटान किया जा रहा है और वो पूरे पर्यावरण को डब्ल्यू एच ओ के नॉर्म्स के तहत शहर को इस तरीके से सैनिटाइज किया जा रहा है कि ये बीमारी खत्म हो जाए, इसकी चेन खत्म हो जाए और किसी तरीके से इसका जो लोग इसमें काम कर रहे हैं उनके ऊपर इम्पैक्ट ना आए। आज आप देखेंगे तो हमारे यहाँ पर इन्हीं नॉर्म्स को फॉलो करने के कारण बहुत कम लोग अभी इससे इन्फेक्ट हुए हैं। आज अगर आप दूसरे शहरों में देखेंगे तो पुलिस को जो लोग हुए हैं या डॉक्टर्स जो इन्फेक्ट हुए हैं उसके कंपैरेटिवली इंदौर में बहुत कम लोग इन्फेक्ट हुए हैं इससे, और इसको लेकर पूरी सुरक्षा की जा रही है।
इवन जो हॉस्पिटल का लिक्विड वेस्ट होता है, तो लिक्विड वेस्ट से भी वहां पर जो जितना निकलता है उसको भी वन परसेंट हाइपोक्लोराइड के सॉल्यूशन के माध्यम से डिसइंफेक्ट कर दिया जाता है, ताकि उसके माध्यम से भी कोई किसी तरीके का वायरस का फैलाव ना हो। तो चाहे सॉलिड वेस्ट हो, चाहे लिक्विड वेस्ट हो, चाहे सैनिटाइजेशन हो, इन तीनों को लेकर नगर निगम अपने स्तर पर बहुत अच्छा काम कर रही है और पूरे तन मन धन से सब टीम लगी है ताकि हम ये कोविड के विरुद्ध जो हम ये जंग है या वॉर है, इसमें हम बहुत जल्दी जीत के आए और हमारा शहर और हमारी लाइफ पूरी जल्दी से जल्दी नॉर्मल हो। यही मेरी इच्छा है और यही मेरी शुभकामना और अपील है नागरिकों से Indore शहर के कि कृपया प्रशासन द्वारा जो भी गाइडलाइन जारी की जाती है उनका पालन करें, घर में रहें। अभी बहुत जल्द नगर निगम ने आपके यहाँ पर पहले राशन की व्यवस्था की थी, अब सब्जी पहुंचाने की भी व्यवस्था नगर निगम शुरू कर रहा है। तो आप लोगों को जो कष्ट हो रहा है इसको पूरा ध्यान में रख रहा है प्रशासन और नगर निगम, और आपकी सुविधाओं को कैसे ज्यादा से ज्यादा जल्दी से जल्दी बढ़ाया जा सकता है, कैसे हम इससे जल्दी से जल्दी पार पाकर और एक नॉर्मल लाइफ पे आ जाएं, उसके लिए आपका सहयोग बहुत जरूरी है। और मैं यही अपेक्षा रखता हूं कि आप हमें सब सभी सहयोग करेंगे।
सर, जाते जाते कोई खास ऐसा स्पेशल मैसेज जो आप कन्वे करना चाहते हो Indore की जनता को? रमजान का वक्त है, मैं आपको फिर से एक और बार मुबारकबाद देना चाहूंगा इस पर्व की, और क्या संदेश होगा आपका Indore वासियों के लिए सर?
मेरा सभी से, Indore वासियों से एक ही हाथ जोड़ के निवेदन है, निवेदन मैं ये करना चाहता हूँ सभी से कि जो प्रशासन ने जो गाइडलाइंस लॉकडाउन की बनाई है उसको फॉलो करें, अपने घर में रहें, सुरक्षित रहें। आपकी जितनी भी डिमांड्स हैं, आपकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं नगर निगम द्वारा पूरी की जाएंगी। और ये रमज़ान का पवित्र महीना चल रहा है, मैं हमारे सभी भाइयों को एक तो इसकी शुभकामनाएं देना चाहता हूं, सभी के लिए दुआ करना चाहता हूं कि ये कोविड वायरस इस रमज़ान महीने के हमारी ईद आए उससे पहले पहले ये पूरे शहर से, पूरे देश से और विश्व से खत्म हो जाए। और लोगों से, मैं मुस्लिम भाइयों से सभी से ये अपील करूंगा कि हमारा मजहब ये हमको सिखाता है कि रमज़ान का ये जो पवित्र महीना है इसमें हम अपने घर में रहकर इबादतें करें, हम अपने तरावियां पढ़ें, अपनी नमाजें पढ़ें, अपने रोजे रखें और जो भी हमारे पास उपलब्ध है चीजें उसी से काम चलाएं। ये कोशिश ना करें कि हम हमें ये चीजें नई नई चीजें उपलब्ध हो जाएं। आज ये एक बहुत पूरा देश दुनिया मुश्किल दौर से गुजर रही है, इसमें मैं सभी से ये निवेदन करूंगा कि इसकी गंभीरता को समझते हुए सहयोग करें। अगर आप सब सहयोग करेंगे तो बहुत जल्दी हम इससे जीत जाएंगे। धन्यवाद, जय हिंद।
बहुत बहुत शुक्रिया असद सर। तो ये थे Asad Warsi ji, Indore waste management के एक हेड कंसल्टेंट के तौर पे वो कार्यरत हैं और Indore का जितना भी वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम है सर की गाइडलाइन पे पूरा काम किया जाता है। तो ये थी Indore के वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम से जुड़ी कुछ अनप्लग इंफॉर्मेशन Indore Talk के स्पेशल सेगमेंट Info Unplugged में। ये वीडियो आपको कैसा लगा कृपया करके कमेंट बॉक्स में बताएं और इस वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि ये सारी अनप्लग इंफॉर्मेशन दूसरों तक भी पहुंचे। धन्यवाद।